इस तरह करते हैं बहुत इजी टाइप के कोशन से आप अच्छे से कर सकेंगे बस एक बार आप वो समयने की जरुबत है ओके सूझ लुक प्लीज कियरफुली लुक फैकड यहां पर मैंने लिखा हुआ है कि फोर आपों 8 प्लस प्री अपों 8 यह हमें देख रहा होगा आप कौं से। यहां पर आप देख रहा हुँग assass, जो हमारा आप से नाम सें है तो हो जब भी हम addition करेंगे like fractions के तो जो हमारे denominator का same है तो उसको हम वेंसा ही का ही वेंसा denominator में हम लिख लेंगे तो यहाँ पर 8 दिया है तो हम क्या करेंगे we have to write 8 and the numerator part of the two fraction is written with same so 4 and then sign of the plus I am right here plus and 3 is 3 so 4 plus 3 is 7 upon 8 so 7 upon 8 is our answer तो मैंने कुछ नहीं किया सिर्फ like fraction में 8 यहाँ पर दिया हुआ था ता उसी को मैंने यहाँ पर same लिखा उसके बाद जो मेरे numerator वाले part थे उनको मैं plus sign लगा कर जितने भी number हैं उनको मैंने addition किया फिर उसके बाद जो हमें answer मिला तो यह जो answer होगा हमारा यह इस दो जो fractions हैं उसका addition है ओके अगर यह भी इसको हम equivalent fractions में convert करना चाहते हैं तो आंगे भी हम कर सकते हैं लेकिन 7 upon 8 है तो इसको हम further हम divide नहीं कर सकते बट वी type question अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने लिखा है 4 upon 10 plus 2 upon 10 यहाँ पर भी आप देख रहा होंगे कि यहाँ 10 10 दिया है तो 10 को मैं करूंगा यहाँ पर 10 को same लिख लूँगा को यह like fractions है उसके बाद 4 फिर plus का sign plus 2 4 plus 2 is 6 upon 10 6 upon 10 है इसको मैं further अगर 2 से divide करना चाहूं 2 3 जा 6 and 2 5 जा 10 तो मिझे जो answer मिलेगा वो है 3 upon 5 तो यहाँ पर देख रहा हूंगे 3 upon 5 6 upon 10 का क्या है equivalent fractions यानि इसको हम यह भी लिख सकते हैं अगर नहीं लिखना चाहते हैं तो यह भी हमारा क्या होगा answers होगा and second part concept is subtraction of fractions यहाँ पर भी मैंने like fractions को लिए हुए हैं यहाँ पर मैंने लिखा है 11 upon 15 माइनस 6 upon 15 तो मैं क्या करूंगा कि जैसे मैंने addition कर रहा था विए यहाँ पर मैं 15 है like fractions का denominator में तो यहाँ पर denominator में क्या लिखूंगा मैं 15 and ओपर जो हमारा numerator part है उसको हम जो sign दिया वह same sign हम यहाँ पर लेंगे 11 यहाँ पर लिखा माइनस का माइनस 6 है तो यहाँ पर 6 11-6 is 5 and 15 is 15 यहाँ पर फिर 5 upon 15 है इसको मैं further divide कर सकता हूं 5 पर टेवल से इसको मैं cross करूंगा तो 5 बन जा 5 5 3 जा 15 so our answer is 1 upon 3 and the next question is B 13 upon 9 minus 11 upon 9 यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि like fractions है 9 है तो 9 को मैं यहाँ पर लिख लूंगा इसके बाद 13 minus का minus sign and 11 13 minus 11 is 2 or divided by 9. So 2 upon 9 is a answer of question number V. So this is a addition of fraction and this is a concept of subtraction of fraction. I hope you understood these concepts. Thank you.